हेलो दोस्तों, Village Barbies की कहानी के दूसरे पार्ट में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पे राधा के अंतिम संस्कार की तैयारियाँ हो रही हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। यहाँ सभी राधा की चिता सजा रहे हैं।
अरे कृष्णा मेरे दोस्त, अंतिम संस्कार का मुहूर्त बस निकलता ही जा रहा है, हमें जल्दी जल्दी करना पड़ेगा, ठीक है ना? जल्दी जल्दी करो और संभालो अपने आप को, सब ठीक हो जाएगा, समय के साथ सब ठीक हो जाता है। मुझे पता है मेरी बहन अब वापस नहीं आएगी, काश कि वो हमारे बीच वापस आ जाए, लेकिन ऐसा नहीं होगा अब। मुझे नहीं पता था कि मुझे अपनी बहन का चिता इतनी जल्दी सजाना पड़ेगा। हाँ यार तुम सही कह रहे हो, मुझे भी नहीं पता था। मेरी प्यारी राधा वापस आ जाओ। <laughs> मुझे माफ़ कर देना राधा, तुम्हारी इस हालत की वजह आज मैं ही हूँ। अगर मैं जाग जाता तो आज ये सब नहीं होता, मुझे माफ़ कर देना मेरी राधा। अरे अरे मुझे पता है ये बहुत ही दुख की घड़ी है, लेकिन हमारा मुहूर्त निकलता ही जा रहा है। बेटा अपने आप को संभालो, यही तो ज़िंदगी की रीत है। हाँ मुझे पता है, मेरी प्यारी राधा वापस आ जाओ, मैं तुम्हारे बिना कैसे रहूँगा। हाँ मेरी राधा।
मम्मी मम्मी प्यारी मम्मी।
अरे श्याम बेटा तुम संभालो अपने आप को, चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। मैं तुम्हारा एकदम अच्छे से ख्याल रखूंगा, ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चे। अरे बेटा मुहूर्त हो गया है चिता जलाने का, आप एक काम करो, सारी औरतों को ही बुला लाइए आखिरी बार राधा को देखने के लिए। अब हमें जल्द से जल्द राधा का अंतिम संस्कार कर देना चाहिए, ठीक है ना? तुम जाकर बुला लाओ सबको और जल्दी से सारा क्रियाक्रम शुरू करते हैं, ठीक है ना? हाँ हाँ पंडित जी मैं जाता हूँ, बुला लाता हूँ सबको। वैसे भी चंदा जी बोल रही थी कि बुला लेना जल्दी हमें भी, चलो जाता हूँ मैं।
और यहाँ पर सभी राधा की याद में बैठे हुए हैं और सोनम यहाँ पर गैया को घास खिलाने की कोशिश कर रही है। अरे गैया खा लो ना प्लीज, राधा आंटी अब नहीं आएंगी। मैं ऐसा नहीं बोलना चाहती हूँ, लेकिन सब यही बोल रहे हैं तो मैं क्या करूँ? प्लीज खा लो ना, खा लो ना, तुम मत रो। मम्मी देखिए ना, माधुरी कुछ भी नहीं खा रही है, लगता है वो राधा आंटी का इंतजार कर रही है, वो आंटी को याद कर रही है। अरे मेरी प्यारी गैया मत रो मत रो, राधा अब नहीं आएगी वापस, अब वो बस हमारे दिल में है। मुझे पता है राधा तुम्हारा अपने बच्चे जैसा ख्याल रखती थी। अरे चंदा देखो तो, गांव के लोगों को छोड़ो, लेकिन ये जानवर भी कितना प्यार करते हैं राधा से। राधा थी ही ऐसी इंसान, बेचारी हमारी सहेली, काश कि ये सब ना हुआ होता। देखो तो जीतू, ये गैया कितना याद कर रही है बेचारी राधा को। सच में राधा एक अच्छी हस्ती थी। एक बेजुबान जानवर भी इतना रो रहा है उसकी याद में, देखो तो।
अरे हाँ मैं तो ये सब देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान हूँ।
आखिर राधा जैसे इंसान जल्दी नहीं मिलते हैं। वो तो बहुत ही अच्छी थी, मुझे पता है। हाँ तुम सही बोल रही हो। मेरे प्यारे माधुरी खा लो, वरना मैं भी कुछ नहीं खाऊंगी, देख लेना। खा लो खा लो प्लीज, खा लो ना, तुमने कुछ भी नहीं खाया है, प्लीज ना माधुरी।
और फिर यहाँ पर माधुरी थोड़ा थोड़ा खाने लगती है।
ये ये देखिए मम्मी, माधुरी खाने लगी। खा लो मेरी प्यारी गैया, अच्छे से खा लो।
अरे वाह सोनम, तुमने तो कमाल कर दिया बेटा। माधुरी को अच्छे से खिला दो वरना उसकी तबीयत खराब हो जाएगी। चलो अच्छा है, कुछ तो अच्छा हुआ। धीरे धीरे शायद सब ठीक हो जाए, लेकिन राधा तुम तो नहीं आओगी ना वापस? मुझे तुम्हारी बहुत ही याद आएगी, प्लीज़ वापस आ जाओ, मुझे पता है। और फिर तभी यहाँ पर श्याम के पापा भी आ जाते हैं।
अरे सुनिए आप सब, राधा के अंतिम संस्कार का समय हो गया है, आप लोग भी चलिए और आखिरी बार राधा को देख लीजिए, उसकी चिता की तैयारी हो गई है। चलिए आप सब ज़्यादा देरी मत कीजिए, पंडित जी ने बोला है कि मुहूर्त निकला ही जा रहा है, आप सब जल्दी कीजिए।
अरे हाँ हाँ, अरे हाँ कृष्णा, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी, मुझे देखना है अपनी राधा को आखिरी बार। चलो चलो सब जल्दी करो, हमें भी चलना चाहिए जल्दी से, पंडित जी बोल रहे हैं मुहूर्त निकला जा रहा है, चलो जल्दी। अरे हाँ हाँ चलो चलते हैं।
चलो अब क्या कर सकते हैं, सबके साथ यही होने वाला है।
आखिर आज का दिन आना ही था। हाँ हाँ तुम सही बोल रही हो, चलो आ जाओ तुम भी। माधुरी चलो तुम भी चलो हमारे साथ, राधा को आखिरी बार देख लो, अब उसका अंतिम संस्कार होने जा रहा है, हम जा रहे हैं, तुम भी आ जाना, ठीक है ना? चलो सोनम बेटा चलते हैं।
मम्मी मुझे नहीं देखना ये सब, मुझे नहीं जाना है राधा आंटी।
मेरी प्यारी माधुरी तुम चिंता मत करो, राधा जैसे तुम्हारा ख्याल रखती थी मैं भी वैसे ही तुम्हारा ख्याल रखूंगा और अपने बेटे श्याम का भी। अच्छा चलो अब चलते हैं, हम सबको राधा को आखिरी बार देखना है। चलो मेरी प्यारी माधुरी। और हाँ, राधा हमारे दिल में हमेशा रहेगी, हम उसे कभी नहीं भूलेंगे। आखिर वो ऐसी थी कि उसे कोई ना भूल पाए।
और फिर यहाँ पर श्याम के पापा और गैया वहाँ से जाने लगते हैं। और फिर यहाँ पर सभी लोग आ जाते हैं। अरे प्यारी राधा,
अरे देखो तो राधा कितनी सुंदर दिख रही है।
राधा बेचारी, मुझे उसकी बहुत ही याद आएगी।
राधा मैं बस तुमसे यही बोलना चाहूँगा, मुझे माफ़ कर देना, मुझे माफ़ कर देना, सच में मेरी प्यारी राधा, मेरी सुंदर राधा, मुझे माफ़ कर देना।
राधा आंटी आपको क्या हो गया है, आप उठ जाइए ना, मुझे भी सोचने पे मत मजबूर कीजिए, उठ जाइए ना जल्दी से, आपकी बहुत ही याद आएगी। राधा आंटी हमें माफ़ कर दीजिएगा, हमने आपको बहुत ही परेशान किया था।
अच्छा ठीक है बेटा, जैसे मैंने बोला है वैसे ही करना, ठीक है ना? इसकी विधि में कुछ भी रोक टोक ना हो और अपने आप को संभालो, ये तो होना ही है, सबके साथ यही होना है। अरे हाँ हाँ पंडित जी, मैं सब समझ गया हूँ, ठीक है मैं जाता हूँ। चलो मैं भी जाकर खड़ा हो जाता हूँ, आजकल के लोग तो समझदार हैं ही, सब समझ जाते हैं एक ही बार में।
और यहाँ पर कृष्णा सारी विधि विधान शुरू कर देता है।
राधा मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूंगा, तुम भले मेरे साथ नहीं रहोगी लेकिन तुम्हारी छवि हमेशा मेरे साथ रहेगी। मुझे पता है कि आज तुम्हारी ये हालत मेरी वजह से हुई है, लेकिन राधा मुझे माफ़ कर दो, मैं सच में मुझे नहीं पता था कि आज ये सब हो जाएगा।
अरे नेहा तुम देख रही हो ना राधा कितनी सुंदर दिख रही है, ऐसा लग रहा है कि वो अभी उठकर बैठ जाएगी, ऐसा लग ही नहीं रहा है।
अच्छा ये लो कृष्णा बेटा, अब जल्दी से चिता को आग लगा दो।
नहीं, मैं ये नहीं करना चाहता हूँ। मेरी प्यारी राधा, मुझे माफ़ कर देना, मुझे माफ़ कर देना, तुम बहुत ही याद आओगी मुझे।
ये नहीं नहीं मम्मी, नहीं, ऐसा मत कीजिए, राधा आंटी को कुछ नहीं हुआ है। <laughs> राधा आंटी को कुछ मत कीजिए, अंकल प्लीज ना कुछ मत कीजिए।
अरे अरे बच्चों चुप हो जाओ, बच्चों चुप हो जाओ, सब ठीक हो जाएगा, चिंता मत करो। सोनम, तुम्हारी राधा आंटी हमारे साथ हमेशा रहेंगी, ये करना पड़ेगा, यही तो आखिरी में होता है, मैंने तुम्हें समझाया था ना बेटा।
अरे देखो तो ज़रा, सारे बच्चे कितना प्यार करते हैं राधा दीदी को। पता नहीं राधा दीदी इतनी जल्दी क्यों चली गई हमारे बीच से।
और यहाँ पर कृष्णा चिता को आग लगाने लगता है।
मुझे माफ़ कर देना राधा, तुम मेरे लिए हमेशा जिंदा रहोगी।
और फिर तभी अचानक राधा हिलने लगती है।
अरे आ, ये सब क्या हो रहा है? श्याम के पापा, श्याम के पापा।
अरे अरे ये क्या हो रहा है? भूत भूत, अरे भागो जल्दी भागो जल्दी भागो भूत।
अरे ये सब क्या हो रहा है?
राधा का शव तो हिल रहा है।
कुछ तो गड़बड़ है, देखो तो जरा। अरे तुम लोग ये सब क्या बोल रही हो? चुप हो जाओ, तुम लोगों को शर्म नहीं आती है? ये सब क्या बोल रही हो मेरी राधा के बारे में? मेरी राधा। अरे भाई कैसे कुछ ना बोले, देखो तो जरा
ये सब क्या हो रहा है, मैं तो पहली बार देख रही हूँ।
जरूर ये राधा का भूत है। चुप हो जाओ तुम सब, मैंने कहा ना, ये सब क्या बोल रही हो तुम लोग, राधा के बारे में कुछ मत बोलो।
ये ये मुझे पता था राधा आंटी को कुछ भी नहीं हुआ है, मुझे पता था। ही, ही, मम्मा मम्मा।
आह, श्याम के पापा, श्याम कहाँ हैं आप सब? जल्दी आइए, मैं कहाँ हूँ, मैं कहाँ हूँ, मुझे बचाओ।
अरे ये क्या मतलब, राधा जिंदा है और हम ये सब क्या अनर्थ करने जा रहे थे? हमने तो डॉक्टर को चेकअप भी नहीं कराया था। अरे अरे राधा मेरी बहन तो जिंदा है। अरे वाह, देखो सब लोग देखो, राधा जिंदा है, उसे कुछ भी नहीं हुआ है। मेरी प्यारी बहन, शायद वो बस कोमा में थी और हमने डॉक्टर से चेकअप भी नहीं कराया। अरे राधा हमें माफ कर देना, ये सब हमारी गलती है।
अरे हाँ सोनम के पापा, आप सही बोल रहे हैं, राधा को कुछ भी नहीं हुआ, वो बस कोमे में थी। अरे मेरी प्यारी राधा, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि उसे कुछ भी नहीं हुआ है। <laughs>
अरे राधा तुम जिंदा हो, मुझे तो विश्वास भी नहीं हो रहा है।
हाँ श्याम के पापा, मैं जिंदा हूँ, मुझे कुछ भी नहीं हुआ है, आप सबको क्या लगा?
अरे राधा हमें लगा तुम एक्सीडेंट में चल बसी।
अरे ये सब आप क्या बोल रहे हैं? आ, मुझे दर्द तो हो रहा है, मुझे क्या हुआ था श्याम के पापा?
अरे मेरी प्यारी राधा कुछ भी नहीं हुआ, यहाँ पर आ जाओ। मेरी प्यारी राधा, अब मुझे छोड़कर कभी भी मत जाना।
हाँ श्याम के पापा, मैं आपको और श्याम को छोड़कर नहीं जाऊंगी कहीं पर भी। कोई बात नहीं, जो होता है अच्छे के लिए होता है, आप मत रोइए श्याम के पापा। अरे मेरी प्यारी राधा, जल्दी से आओ, मेरे पास आओ, गले लग जाओ मेरे। अरे दीदी रुक जाइए। अरे क्यों रुको मेरी प्यारी राधा? चलो चलो हम भी मिलते हैं राधा से, चलो चलते हैं, चलो चलो, हाँ चलो चलो चलते हैं।
चलो चलो हम भी चलते हैं श्याम, राधा आंटी से मिलते हैं। हे राधा आंटी।
दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.